आपकी अधिकतर नसियते जो हैं वो महिलाओं के लिए होती हैं ये एक बड़ा आरूप है आपके क्या है ये? पैन, कलम आप बताओ इसमें अब हमने इसको खोल दी आप क्या दिख रहा है? है न? अब इसका ये हिस्सा भी दिख रहा है जहां से लिखा जाता है है अब हमने इसको ड़कन से ड़क दिया अब नहीं है और आम हम ही खोल खोल के दिखाएं और सामने वाले से कहें कि तुम अपनी सोच बदलो तो यह कहां तक सही है दिखो मुआ है जो हीरा होता है न फीरे की दुकान में हीरा अंदर होता है और जो सरीया होता है वो दुकान में बाहर पड़ा रहता है लड़के तो सरीया की तरह हैं जबकि बेटियां हीरे की तरह हैं हीरे की कीमत जादा होती है इसलिए हीरे को समहाल कर रखा जाता है संजो की रखा जाता है हमने तो बाप दादों से यही सुना है कि बेटियां पिता की कुल का और और वहां ससर और सास और पती की कुल का तो दौन उकलों की जिम्मधारी बेटी की उपर है तो बेटे से ज़्यादा जिम्मधार कौन हुई बेटी हुई तो Ishi बिल्कुल दिखाईए लेकर वो वीडियो के वर 5 सेकेंड की है, 10 सेकेंड की है, उसका पूर आगे पीछे तो सुनिये हाँ, बिल्कुल पहले के लोग पती-पतनी पहले के लोग शादी होती छी तो सादी के बाद सबसे पहले घर में सत्त नारण भगवान की कछा होती छी बताईए महाराज जी भईया आपकी बाद ठीक है आपकी बाद बिल्कुल ठीक है मैं क्यों पाबंदी लगाऊंगा मैं कौन होता हूँ लेकिन एक नसीहत एक आपका भाई आपका बेटा आपका अपना होने के नाते आपने मुझे यहाँ बिठाया है न तो इसके नाते मैं आपको एक सलाह तो होगे आप आगे बढ़ेंगे संसकारों को लेकर तो कल आपके बच्चों को संसकार दे पाएंगे जब आज आप ऐसे हैं संसकार हीन हो जाएंगे तो आप अपने बच्चों को क्या सिखाएंगे हमारे भारत की पहचान संसकारों से है आप बेटा खूब पढ़ो खूब लि है एक है हां एक ही है हंजी हंजी फिर ठीक है तो जब पती एक है तो दूसरा हो सकता है फिलाल तो नहीं भविश्य में भविश्य में भी नहीं एक महिला ने मेरे से पूछा कि महराज जी क्या मैं फलाने बाबा को भगवान मालूं तो मैंने का भाई भगवान किसको सबको थो मैंने का 2 हो सकते हैं? आप वह लोग बनाते हैं जो तरक सास्त्र घ करनाते ही, तुबुई खान है मार साथ यहाँ पर, वह फेशर से अद्वोकेट बी है उस सवाल पूछे जाती है जिन चीजों को मुझे गलत लगा और मैं आप से सवाल पूछना चाहती थी वो नारी से रिलेटेड ही सारे सवाल थे ये मुझे अच्छा लगा कि आपने अपनी गलती मानी कि हां मेरे मुझे वो गलत निकल गया लेकिन एक मन में छोटी सी कसक ये है कि आपके उपर जितने भ पती हैं तो मुझे लगता है कि मैं चाहती हूं कि आप इस मन से ये क्लियर करिए कि सनातन धर में आपकी दृष्टी में नारी की क्या जगा है मैं नारीयों का कितना सम्मान करता हूं इसके लिए आप कभी ब्रंदा बनाएए जो बेटे अपनी माओं को घर से निकाल देते हैं ऐसी 280 व्रद्धमाय वहां रहती हैं और सभी माओं के मैं खुद अपने हाथ से पाऊं दबाता हूं चरन दबाता हूं इससे बड़ा नारी का सम्मान देखो एक होता है व्यक्ति नारी का सम्मान करो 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 करना चाहिए एक तो केवल मुझे बोलता है लेकर आपका जो पहुचती है नारीयों के प्रती मैंने तो सदा से सेवा का भाव रखा है अभी परसों के दिन परसों के दिन ही एक मा की म्रत्यू हुई गोपाल आश्रम में ब्रद्धमा उनका भी कुछ दिन अटैक आया था कुछ दिन पहले इलाज कराया चल्ले डले छह महीने जीवित थ परिवार को फॉन लगाया मा चली गई आओ अंतिम दर्शन कर लो कंधा दे दो और चिता पर आग लगा दो साप मना कर दिया बेटों ने हमें फुरसत नहीं है आप ही कर देना सब तब मैंने स्वयम ने कंधा दिया स्वयम ने सेवा की जो बंद तेरवी से ले के बरसी से ल यह सालती है और यह दास उनको कंधा देता है कि अब अपने द्रॉपदी और सीता माता का जो के साथ जो इंसिडेंट घुए उनकी जो परिशानिया हों उनकी वजा अपने उनकी सुंदरता को बदाया ना न वो बात मेरी नहीं थी वो बात चाणक की है चाणक की कहते हैं कि अती रूपेन वई सीता अती गरवेन रावणा और आखरी में कहते हैं आपने बात सुनी होगी अती सरवत्र बरजयेद ये सुना होगा आपने आप मैंसे कितने लोगों ने सुना है कि अती सरवत्र बरजयेद ये चाणक की की बात है चाणक की का बचन है अती सरवत्र बरजयेद चाणक की हर बात तो मानने वाली नहीं ना चाणक की महापुरुष है पर हर बात तो मानने वाली नहीं तो बात चाणक की नीती में जो आप के मुख से बाताव थी कोई कैसा दिखता हं मैं कैसा दिखताहूं कैसे दिखते हैं ये तो इश्वर के ढेहा हैं भाइ बात अती की है जानक की बस殺ाल है क्योंति की बात प्रहें दूस्रा ही सब्सक्रम ठाकती है और दूसरी बात कर रहें किस चानक्य को बात लोगों पर नगे पुस्परा Bowl कोशिश कर राज राजनीती में पढ़ाई जा रही है चानक्य के सास्त्र पढ़ा जा और आप चानक को मानने सिनकार कर रहे हैं बताईए आप जाते हैं आप बन जाते हैं तो वह वाली चीज को सब कुछ हमारे वेद पुराणों में है सुनिए ऐसा है कर दो